Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel. प्यारे बच्चों, बच्चों के बहुत बड़े क्वेश्चन, तीन से चार बड़े बड़े क्वेश्चन और बहुत बिल्कुल क्लियर, यूट्यूब पर सबसे एक्यूरेट, सबसे सटीक और सबसे ओवरऑल एक साथ State Wise Cut Off, तीन बड़े बड़े question. Sir State Wise Cut Off क्या रहेगी navy SSR MR 2024 की, प्रीवियस कट ऑफ क्या रही हैं, Age Limit क्या होगी इस बार की, और NCC वालों की मौज, ये बड़ा क्वेश्चन है। NCC वालों के बहुत सारे कमेंट्स थे कि सर क्या इनकी कट ऑफ अलग जाती है, क्या होता है कट ऑफ का सिनेरियो। हाँ, NCC वालों की कट ऑफ अलग जाती है, ये आपको बेनिफिट मिलने वाला है बहुत बड़ा। क्या रहेगा सर कट ऑफ का सिनेरियो और State Wise Cut Off कैसे आती है, किसकी कट ऑफ होती है State Wise Cut Off में, फाइनल कट ऑफ कौन सी होती है, स्टेज फर्स्ट है स्टेज सेकंड। मैं सारी एक एक्यूरेट एक्यूरेट बातें करने वाला हूं और डिटेल में बातें करने वाला हूं, सो प्लीज एक बार ध्यान से इसे देख लीजिएगा। हर चीज हम लोग आज क्लियर करेंगे। सबसे पहले navy SSR MR cut off 2024 और एमआर की कट ऑफ क्या रही मैं आपको बता देता हूं। पिछली बार एमआर एसएसआर जो navy SSR है उसकी cut off I State Wise Cut Off, लेकिन जो एमआर की कट ऑफ आई प्यारे बच्चे वो आई यहां पर कैसे, वो आई थी all India cut off. MR की ऑल इंडिया कट ऑफ 30 रही, एमआर की ऑल इंडिया जो कट ऑफ आई वो 30 आई। ऑल इंडिया कट ऑफ लगी थी 50 में से 30 number all India cut off. लेकिन सर नेवी का जो कट ऑफ रहेगा 2024 का, आप प्रीवियस कट ऑफ का एनालिसिस कर सकते हैं और उसी से अंदाजा लगाया जा सकता है। याद रखना जो फाइनल कट ऑफ आती है वो फेज सेकंड के मार्क्स के बेसिस पर आती है, मतलब फेज फर्स्ट के मार्क्स नहीं जुड़ते हैं। फेज फर्स्ट की अलग कट ऑफ होती है, जो फेज फर्स्ट में क्वालिफाई करते हैं उनको फेज सेकंड में बुलाया जाता है। फेज सेकंड में मैंने आपको बता रखा है कि पीएफटी होता है, रिटर्न होता है, और फिर से जो फेज सेकंड में आपके नंबर आते हैं वही फाइनल कट ऑफ होती है। फेज फर्स्ट के मार्क्स आपके नहीं जुड़ते हैं फाइनल कट ऑफ में, केवल फेज सेकंड के मार्क्स जुड़ते हैं फाइनल कट ऑफ में। सर केरला की कट ऑफ कितनी रही फाइनल, पिछली बार जो केरला की कट ऑफ रही 31 नंबर रही। महाराष्ट्र की कट ऑफ कितनी रही 39 नंबर। हिमाचल प्रदेश की कट ऑफ 46 नंबर। हरियाणा की कट ऑफ 50 नंबर रही। वेस्ट बंगाल की कट ऑफ 34 रही। उड़ीसा की कट ऑफ 43 रही, उड़ीसा की कट ऑफ। और एक बहुत बड़ी जानकारी आपको दे दूं, NCC वाले बच्चों की मौज है, जिनके पास सी सर्टिफिकेट है उनको रिटन एग्जामिनेशन देने की जरूरत ही नहीं है, उनको डायरेक्टली फेज सेकंड के लिए बुलाया जाएगा, अप्रोच किया जाता है। तो जिनके पास NCC का सर्टिफिकेट है कमेंट बॉक्स में मुझे सारे वो बच्चे बताओ, उनके लिए अलग से मैं वीडियो बना देता हूं। NCC वालों के लिए कैसे स्ट्रेटजी होगी, कैसे सिलेक्शन होता है, कट ऑफ कितनी जाती है, अलग से कट ऑफ लगती है NCC वालों की, याद रखिएगा इस बात का। अलग से लिस्ट आएगी NCC वालों की, अलग से रिजल्ट आएगा, प्रॉपर एग्जाम उसी दिन होगा, स्टेज सेकंड के लिए बुलाया जाएगा डायरेक्टली। ये NCC से गोल्डन अपॉर्चुनिटी है नेवी में जाने के लिए, इतना बेहतर अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं लगता NCC वालों को कभी मिलेगी। आपको रिटन एग्जामिनेशन देने की जरूरत ही नहीं है। झारखंड की कट ऑफ 39, राजस्थान की कट ऑफ 51, तेलंगाना की कट ऑफ 29, यूपी की कट ऑफ फाइनल 48, तमिलनाडु की कट ऑफ 25, बिहार की कट ऑफ 48, जम्मू कश्मीर की कट ऑफ 30, छत्तीसगढ़ की कट ऑफ 40, आंध्र प्रदेश की कट ऑफ 39, कर्नाटका की कट ऑफ 33, एमपी की कट ऑफ 45, उत्तराखंड का मैं जल्दी ही आपको बता दूंगा, कंफर्म नहीं हो पाया है। पंजाब की कट ऑफ 35, ये मैंने बॉयज की बताई है, गर्ल्स की कट ऑफ इससे नीचे है, गर्ल्स के लिए अलग से वीडियो आ जाएगा। ये बॉयज की कट ऑफ मैंने बताई है, गर्ल्स के लिए इससे कम है कट ऑफ सारे। और एक और सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि सर जो नेक्स्ट वैकेंसी आ रही है एसएसआर एमआर जो 2024 का न्यू नोटिफिकेशन आएगा उसका सर Age Limit क्या होगा, इसे ध्यान से सुन लेना, बार बार आप कमेंट में पूछते हैं। 1 नवंबर 2003 से पहले वाले, मतलब जिनके जन्म 1 नवंबर 2003 से बाद में हुआ है और 30 अप्रैल 2007 से पहले वाले, ये जो डेट ऑफ बर्थ है इसके बीच में जो भी आएगा, जिसकी डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में आएगी 1 नवंबर 2003 से 30 अप्रैल 2007 तक के बीच में आने वाले बच्चों का याद रखिएगा क्या रहेगा, वो एलिजिबल होंगे 100%। 1 नवंबर 2003 से 30 अप्रैल 2007 तक के बीच में जिनका डीओबी है, आप मैच कर लीजिए, मिलान कर लीजिएगा, वो 100% नवंबर 2003 से अप्रैल 2007 तक के बीच वाले बच्चे 100% अप्लाई कर पाएंगे और एलिजिबल होंगे। एक लास्ट क्वेश्चन सर, एमआर का, एमआर का ऑल इंडिया कट ऑफ गया और उसका 30 नंबर गया, एमआर का जो ऑल इंडिया कट ऑफ गया और वो 30 नंबर गया, एमआर के लिए अलग से वीडियो आ जाएगा, पूरा डिटेल में कैसे तैयारी करनी है, कितना वैकेंसी होंगी, NCC के लिए अलग से वीडियो आ जाएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में बस इतना बताना है कि आप किस स्टेट से हैं और कौन-कौन नेवी के लिए इंटरेस्टेड है, किस स्टेट से हो और कौन-कौन नेवी के लिए जाना चाह रहा है, कैसे जाना चाह रहा है, एमआर के थ्रू या एसएसआर के थ्रू। ये बहुत जरूरी है मेरे लिए बताना, जिससे कि मैं आपको बिल्कुल एक्यूरेट एनालिसिस कर सकूं। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मुझे एक बार थम्स अप करिएगा and thank you so much.